प्रिय छात्रों नमस्कार, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में आपको class 10th ka math का एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन के हल करके बताऊंगा। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो अगर आप class 10th का स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को अच्छे से जरूर देखिए। क्वेश्चन है एचसीएफ 306 और 657 बराबर 9 दिया है, तो LCM 306 और 657 का ज्ञात करना है। इसका सिंपल समझ जाइए, 306 और 657 का एचसीएफ 9 दिया हुआ है, तो क्या निकालना है, LCM निकालना है। देखिए आप इस वीडियो को देखिए, आपको LCM ज्ञात करना हो या एचसीएफ ज्ञात करना हो या आपको कोई संख्या निकालना हो, आप आसानी से निकाल लीजिएगा, बशर्ते इस वीडियो को अंत तक देखिए। तो चलिए इस क्वेश्चन को हल करते हैं। सबसे पहले एक सूत्र आता है LCM, LCM गुने एचसीएफ, LCM यानी लस एचसीएफ गुने मस, LCM गुने एचसीएफ बराबर दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल। तो यही सूत्र है, LCM गुने एचसीएफ बराबर दो संख्याओं का गुणनफल। आप पूरे भी गुणनफल लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इस सूत्र को आप याद रखते हैं ना, तो LCM निकाल लीजिएगा, एचसीएफ निकाल लीजिएगा, या दो संख्याओं का गुणनफल यानी पहली संख्या दूसरी संख्या आप निकाल सकते हैं आसानी से, ठीक है ना। तो यह सूत्र आप माइंड में सेट कर लीजिएगा ताकि लसा मसा संबंधित जो भी क्वेश्चन है उसको आसानी से आप बना लीजिएगा। तो देखिए इस सवाल में आपको क्या दिया हुआ है, एचसीएफ दिया हुआ है 9, तो लिखेंगे LCM गुने एचसीएफ बराबर 9 और दो संख्याओं का गुणनफल। तो दो संख्या क्या है, एक 306 है और एक 657 है, ठीक है। तो गुना कर दिए। अब देखिए LCM बराबर, इसको गुना करने से पहले हम इसको इधर ले आते हैं ताकि काटने में आसान हो जाए, ठीक है। तो 306 गुने 657 बट्टे गुने में 9 है तो इधर आएगा तो भाग हो जाएगा, तो 9 से भाग देंगे तो 9 से भाग देंगे तो नतिया 27 और न चौक 36, यानी आपको आया 34 गुने छः सौ संतावन, ठीक है। अब क्या कीजिएगा, 34 गुने छः सौ संतावन का गुना कीजिए, तो इसको गुना कीजिएगा ना तो 22 33 68 है, इसका आंसर आएगा। तो आप इसी तरीके से आसानी से बना सकते हैं। अगर एचसीएफ रहता ज्ञात करना तो LCM के सामने जो है वो देते, फिर इधर भाग देते थे, जो आता आंसर आ जाता, ठीक है ना। तो इसका आंसर आपको आ गया 22 23 68। तो आप आसानी से इस तरीके से बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको जरूर समझ में आया होगा, और समझ में आया वीडियो तो वीडियो के लाइक और नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में मेरे दोस्त के पास शेयर भी जरूर कीजिए। धन्यवाद।